हरदा के पटाखा फैक्ट्री में हुए जोरदार ब्लास्ट की आवाज अभी भी लोगों के कानों में गूंज रही है। तो वहीं दूसरी तरफ मृतकों की संख्या में लगातार इजाफा जारी है। बता दें कि अभी तक हादसे के चलते 12 लोगों की मौत हो चुकी है और 150 से ज्यादा लोग घायल हैं, जिनका इलाज अस्पताल में जारी है। इसी कड़ी में तीन एंबुलेंस की मदद से चार पेशेंट को हाल ही में भोपाल लाया गया है, जिनका इलाज नर्मदा अस्पताल में जारी है। लगातार बढ़ते मरीजों की संख्या को देखते हुए राजधानी सहित अन्य शहरों में स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड पर है। वहीं मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने हरदा जिले में पटाखे फैक्ट्री में हुए हादसे की घटना को लेकर अपने कार्यक्रम स्थगित कर दिए हैं। मुख्यमंत्री यादव प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में रात्रि प्रवास कार्यक्रम पर जाने वाले थे, जिसे उन्होंने स्थगित कर दिया है। और अब घायलों का जायजा लेने के लिए भोपाल की राजधानी स्थित हमीदिया अस्पताल में घायलों के हालचाल जानने के लिए वे हमीदिया अस्पताल पहुँचे हैं। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने आज शाम हमीदिया अस्पताल में इमरजेंसी विभाग में और आईसीयू में हरदा हादसे में घायल हुए नागरिकों से भेंट कर उनका हालचाल पूछा है। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की भी कामना की और चिकित्सा विशेषज्ञों को घायलों के समुचित उपचार के निर्देश दिए। वहीं मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने जितेंद्र महबूब शाह, महेंद्र कुशवाहा, दिनेश सोनी, राम सजीवन और अमीना बाबूलाल और शोभाराम से भेंट कर हालचाल जाने हैं। वहीं आपको बता दें कि मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना की है और चिकित्सा विशेषज्ञों से किए जा रहे इलाज की जानकारी प्राप्त कर घायलों के समुचित उपचार के निर्देश दिए हैं। वहीं मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने चिकित्सकों से कहा है कि घायलों के बेहतर उपचार में कोई कमी नहीं रहना चाहिए। मुख्यमंत्री ने घायलों को आश्वस्त भी किया है कि उनका अच्छे से अच्छा इलाज होगा। घायलों को आर्थिक सहायता भी प्रदान की जा रही है।